ईडी लगातार अंसारी परिवार के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। आज भी समन जारी किया गया है ईडी की ओर से मुख्तार अंसारी की पत्नी अफसा अंसारी को। हमारे साथ इस वक्त बातचीत के लिए मौजूद है मुख्तार अंसारी के बड़े भाई और गाजीपुर से सांसद afzal ansari. अंसारी साहब, आपसे जानना चाहेंगे, लगातार समन हो रहा है ईडी का, परिवार के सभी सदस्यों को समन हो रहा है, आज फिर से समन किया गया है मुख्तार अंसारी की पत्नी को, क्या वजह है और क्यों नहीं पेश हुआ जा रहा है आप लोग की परिवार के कई सदस्यों की ओर से?
देखिए, मैं अपनी बात ये बता दूं कि मैं तो जब भी बुलाया ईडी ने मैं पेश हुआ हूं, और ईडी एक ऐसी संस्था है हमारे देश की कि किसी को बुला देगी वो नहीं पेश होगा, इसकी कहाँ कोई गुंजाइश है। वो खुद भी जहाँ चाहती है पहुँच जाती है, तो ये तो कहना उचित नहीं है। हाँ, ये है कि वो अपनी जांच के सिलसिले से जिसको बुलाते हैं जाना चाहिए। मैं तो गया हूँ और उनके सवालों का जवाब दिया हूँ, और आगे के लिए भी ये कहा हूँ कि जब भी कभी ज़रूरत होगी और बुलाया जाएगा तो मैं आऊँगा और आपके सवालों का जवाब दूंगा। मैं कोशिश करूँगा कि अगर आपको भ्रम है तो कोई चीज़ ऐसी आपके जानकारी में है तो आप पूछ लीजिए, मैं उसका समाधान कर देता हूँ।
क्या केस आप लोग के खिलाफ फ्रेम किए जा रहे हैं जिससे कि परिवार के सारे सदस्यों को, चाहे आप हो, मुख्तार अंसारी के पुत्र हो, आपके भतीजे हो मन्नू अंसारी हो, सभी को एक एक करके सम्मन किया जा रहा है?
सुनिए, असल में वो कि जितने लोगों को सम्मन करते हैं वो तो करते ही हैं, नए नए नाम आप लोग बढ़ा देते हैं। अब मन्नू अंसारी का आपने नाम लिया, उनको अभी सम्मन नहीं गया, लेकिन आप उनको बता रहे हैं कि मन्नू अंसारी को भी बुला लो। वो हम समझते हैं उस चीज़ों को। आधा काम करती है ईडी और उसको रास्ता दिखाते हैं आप लोग। हालांकि वो बेचारे आप लोगों के दिखाए हुए रास्ते पे कुछ दूर चलने के बाद खुद अफसोस करते हैं कि भ्रामक सूचना है। कुछ भी नहीं है। हमारा दामन कल भी साफ था, आज भी है, और दुनिया की कोई भी एजेंसी जांच कर ले, हम लोग किसी भी जांच को से गुजरने को तैयार हैं और कुछ भी गलत नहीं मिलेगा। जबरदस्ती हमारे खिलाफ आप सबूत गढ़ दें, बना दें, वो अलग बात है, लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। हम तो स्तब्ध हैं और हम नहीं स्तब्ध हैं। देश में जो लोग इस सारे मामलों पे नजर रखते हैं वो सब स्तब्ध हैं। पूर्वांचल की जनता स्तब्ध है। ये क्या है? एक ऐसा परिवार जिसने देश की आज़ादी के लिए लगातार संघर्ष में हिस्सा लिया और कुर्बानियां दी, एक ऐसे परिवार के लोग जब देश का बंटवारा हुआ तो उस समय मोहम्मद अली जिन्ना के प्रस्ताव को ठोकर मार दिया और इस मिट्टी में पैदा हुए, इसी मिट्टी में मरेंगे, इस संकल्प के साथ। और उस संकल्प को निधाने, निभाने के लिए समय आया तो मातृभूमि की रक्षा में ब्रिगेडियर उस्मान ने बलिदान दे करके अपने खून से वो इबारत लिख दी। आप तो कट्टरपंथी जो पाकिस्तान परस्त लोग हैं वो तो गाली बकते ही हैं हमारे परिवार को। वो ब्रिगेडियर उस्मान को भी सबसे गंदी गाली खंजीर कहते हैं और हमें भी खंजीर का बच्चा कहते हैं। और अफसोस की बात है, अपने आप को राष्ट्रवादी सरकार होने का दावा करने वाले लोग भी अपने को तो राष्ट्रभक्त कहते हैं, लेकिन जिसने एक उंगली भी नहीं कटाई उसको क्या हक हासिल है कि ऐसे परिवार को जिसने सर कटाया है देश के लिए वो उसके पीछे इस तरह पड़े। व्यक्ति के खिलाफ जांच कर लो, जांच चल रही है, बच्चों के खिलाफ जांच, महिलाओं के खिलाफ कार्रवाई और जांच, मरी हुई मां के खिलाफ कार्रवाई और जांच, कहीं तो नैतिकता होनी चाहिए।
क्या आप क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि मुख्तार के खिलाफ जांच की जाए जबकि उनकी पत्नी, बच्चे इनके खिलाफ जांच न की जाए?
अच्छा, नहीं नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं कि मोदी जी की मां तो मां है, हमारी मां मां नहीं है। हिंदुस्तान का कानून या दुनिया का कोई कानून है जो मर जाने वाले व्यक्ति की जांच करेगा? मेरी मां राबिया बेगम के खिलाफ जांच हो रही है। मोदी जी ने कितनी छूट दे रखी है इनको। महिलाओं को नहीं बख्शा गया, बच्चों को नहीं बख्शा गया। हमसे तकलीफ है, हमने चुनाव हरा दिया Manoj sinha को, उनके चहेते थे, एक बार नहीं दो दो बार हरा दिया, फिर 24 में उनसे सांप का पड़ेगा, जनता फिर फैसला देगी। लेकिन हमसे करिए ना, जांच मेरी करिए।
क्या आप मान रहे हैं कि राजनीतिक दुर्भावनापूर्ण के तहत ही आपके खिलाफ कार्रवाई हो रही है?
हाँ, आप मत मानिए, आप रास्ता दिखाते रहिए, नए नए नाम बताते रहिए, लेकिन जनता ये मान रही है कि अति हो गई, इम्तहा हो गई, हद हो गई, और फिर 24 में इसका खामियाजा आपको भुगतना है। पूर्वांचल की उन सीटों पे भी भुगतना है जो पिछली बार आपके झोले में चली गई थी। अब आपको चंदौली बचाना, आपको बलिया की सीट बचाना, सलेमपुर की सीट बचाना, पूर्वांचल में जो इक्का तिक्का सीटों पर, मछली शहर की सीट पर आप आ गए थे ना, इस बार देखिएगा पूर्वांचल की जनता क्या फैसला लेगी। आपको ये गलतफहमी है, एक्शन कहीं से होता है और पगड़ी किसी के सर बांधी जाती है।
मीडिया के भाई इसके लिए बड़े ट्रेंड हैं। जिस दिन एक्शन, उसी दिन तुरंत योगी बाबा का एक्शन गरजा। <laughs> सही है कि उत्तर प्रदेश में जो कार्रवाई हो रही है, उत्तर प्रदेश की पुलिस और एडमिनिस्ट्रेशन और मशीनरी को लेके हो रही है, और योगी जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, तो उधर जानबूझ के प्रोपेगेंडा क्यों करते हैं? क्यों नहीं कहते अगर असलियत जानते हैं तो कि ये सारी कार्रवाई पीएमओ से हो रही है और सारी कार्रवाई सिर्फ Manoj sinha की सीट कैसे अगली बार बचेगी इसके लिए हो रही है। ये सब करने से सीट नहीं बचने वाली है। एलजी साहब आके 18 दिन 20 दिन विधानसभा के चुनाव में सर पटकते रह गए और परिणाम यह आया कि शून्य का रिजल्ट था गाजीपुर में। अब की पूर्वांचल में हम मोदी जी की सीट और मिर्जापुर की सीट की बात नहीं करेंगे, लेकिन भदोही, चंदौली, मछली शहर, बलिया, सलेमपुर, ये जो सीटें बच गई थी आपकी, इन सीटों को भी देखिएगा परिवर्तन की इस लहर में, क्योंकि काम तो कुछ हो नहीं रहा।
क्या आप ये मान रहे हैं कि जिस तरीके से जो ईडी कार्रवाई चल रही है उसमें आप लोग पूरी तरीके से सहयोग देंगे, और जो आज फिर से नोटिस जारी हुई है मुख्तार अंसारी की पत्नी को, क्या वो पेश होंगी?
भाई आपका समझ में नहीं आता ये प्रश्न कहाँ पैदा होता है। जब श्रीमती सोनिया गांधी को बीमार अवस्था में भी ईडी ने तलब कर लिया, उनको जाना पड़ा। राहुल गांधी जैसे शख्सियत को भी ईडी बुला लेती है और बारह-बारह घंटा, तेरह-तेरह घंटा जब हमको भी बुला के पूछताछ कर लेती है, तो किसको बुलाएगी और कौन नहीं जाएगा? किसको बुलाएगी और कौन नहीं जाएगा? कुछ प्रक्रियाएं हैं, आपके विरुद्ध कोई मामला है, एक अदालत ने आपको नोटिस दे दिया या समन कर दिया या वारंट कर दिया और आप अपने लिए राहत तलाश कर रहे हैं ऊपर की अदालत में, उससे ऊपर की अदालत में। इस देश में कानून का राज है। हो सकता है उनके वकील उसकी पैरवी कर रहे हों। मेरा तो सुझाव होगा, आपके भी माध्यम से सुझाव है कि जिसको भी संबंध दे, ईडी या कोई भी जांच एजेंसी, उसको हमें सहयोग करना है उसकी जांच में, और हम करेंगे। जब मैटर आएगा न्यायालय में तभी तो दूध का दूध और पानी का पानी होगा। जिस दिन ईडी अपनी चार्जशीट देगी तब देखिएगा वो भंडा खुलेगा कि था क्या, किस चीज की जांच हो रही थी। अभी तो सब परेशान है।
लोगों के दिल में सवाल आ रहा कि विजय माल्या चला गया देश से हजारों करोड़ रुपया लूट करके, मेहुल चौकसी चला गया, ललित मोदी चला गया, ईडी ताकती रह गई, न सम्मन दे पाई और न रोक पाई। देश से जाना ये साधारण बात नहीं है। और वो बैठ के विदेशों में बयान दे रहे हैं कि हमने सत्ताधारी दल के लोगों को पैसा खिलाया है और तब हम आए हैं। जांच किसके पे कर रहे हो? है क्या मेरी औकात? ईडी जैसी संस्था के लिए जांच के लिए मेरे पास है क्या जिसकी जांच होगी? करो। इतना पैसा, इतना समय, इतने बड़े बड़े अधिकारी, ये कुछ बेहतर काम में अपना समय लगाते तो कुछ राष्ट्र का भला होता। ये बड़े बड़े चोर घर पकड़े जा रहे हैं तो पूरा पूरा घर नोट का जखीरा, कमरे कमरे भरे हुए हैं नोटों से। दिमाग वहां लगाना चाहिए, ऐसी जगह लगा रहे हैं जहां कुछ है ही नहीं। अरे भाई, हमसे आपको तकलीफ है तो लड़ने दीजिए, आने दीजिए सिन्हा जी को, आप भी उनकी वकालत करने आइए, फैसला जनता करेगी, ये लोकतंत्र है। और फिर 24 में देखिएगा फैसला होगा।
देखिए, ये afzal ansari उनके खिलाफ जो कार्यवाही हो रही है वो राजनीतिक दुर्भावनापूर्ण के तहत हो रही है और ईडी जिनको भी समन करेगी वो पेश होगा और पूरी तरीके से जांच में सहयोग करेगा और कुछ नहीं मिलेगा अंत में, इनका ऐसा दावा है। हालांकि जांच चल रही है, अब देखना है कि क्या कुछ आगे होता है। कैमरा सुनील पांडे के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।